नमस्कार आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश लोग से वायोग द्वारा निकाली गई राजकी इंटर कॉलेज लेक्चेरर की भरती के बारे में लेक्चेरर की भरती 22 दिसंबर 2020 को निकाली गई थी और ये अड़र्टाइजमेंट नमबर A3E1 2020 के द्वारा निकाली गई है इसमें फॉर्म भरने की जो सुर्वात हुई वो 22 दिसंबर से ही शुरू हो गया फॉर्म भरना ऑनलाइन फीस भरने की आखरी तिती है 18 जन्वरी फॉर्म जमा करने की आखरी तिती है 22 जन्वरी तो आप उससे पहले अपना फॉर्म वेब साइट पर जाकर भर सकते हैं इसकी जो फीस है वो अंद्रिजर्ब केटगरी, EWS केटगरी और OBC केटगरी में टोटल 125 रुपेज की फीस है SCST केटगरी में 50 रुपेज की है 65 रुपीज, हैंडिकैप केटगरी में 25 रुपीज फीस है और एक सर्विसमेन में 65 फीस है इसका examination center लखनो और प्रियागराज में रखा जाएगा, अगर भरती में विद्यारतियों की संख्या कम या ज़्यादा रहती है, तो उसके according center कम या ज़्यादा भी किये जा सकते हैं इसमें बात कर लेते हैं कि age की, यानि कि 21 साल से लेकर 40 साल तक के सभी व्यक्ति इसको form को भर सकते हैं अगर हम बात करें subjects की, male group में total 15 subject के लिए vacancy आई है और female group में total 16 subject के लिए vacancy आई है और 482 vacancy female branch के लिए है, आप इसका screenshot ले सकते हैं जिसमें आप अपने subject के according आगे number of seats आप देख सकते हैं ऐसा ही female branch के लिए भी यहाँ पर vacancy दी गई है, तो आप अपने subject के according यहाँ पर अपनी seats को देख सकते हैं आगे हम बात करेंगे educational qualification के बारे में, तो जिन चात्रों ने post graduation किया है, यानि कि MA, MSC उत्तीन हैं, वो अपने subject में apply कर सकते हैं तो यहाँ पर पद के आगे section अनिवारता लिखी हुई है, तो आप अपनी section अनिवारता के according आप इस चीज को देख सकते हैं अब बात करते हैं, examination pattern की जो सबसे ज़्यादा महत्पूर्ण चीज है, क्योंकि examination pattern government inter college में पूर्णता बदल दिया जा चुका है इसमें अब दो परिक्षाएं होंगी, एक प्रारंबिक परिक्षा होगी और एक मुख्य परिक्षा होगी प्रारंबिक परिक्षा का सोरूप हम देख लेते हैं, प्रारंबिक परिक्षा में सामान यद्धिन तथा एक वैकल्पिक विशे के साथ में आपको परिक्षा देनी होगी ये वैकल्पिक विशे वही विशे है जिससे आपने MA या MSC उतिन्ड किया होगा प्रारंबिक परिक्षा बहु विकल्पि यानि कि अब्जेक्टिट टाइप की होगी, इसमें अब्जेक्टिट टाइप के कोश्चन पूछे जाएंगे टोटल 120 कोश्चन पूछे जाएंगे जिसमें से 40 आपके सामान्य अध्यन से और 80 कोश्चन आपके वैकल्पिक विशे यानि कि आपके सब्जेक्ट से होगे टोटल कोश्चन 120 रहेंगे जिसमें से हर कोश्चन के 2.5 यानि कि डाई नम्मर एक कोश्चन का आपको रहेगा तो इस तरीके से टोटल 300 अंकों का पेपर रहेगा जो दो घंडों का होगा सामान्य अध्यन के पाटकरम के बारे में बात करते हैं सामान्य अध्यन में सामान्य विज्यान बारत का इतियास भारती राष्टी अंदोलन भारती राजतंत्र अर्थ व्य catast्था एवं संस्कुरती भारती क्रेशी वानिज एवं व्यापार विश्व भूगोल तथा भारत का भूगोल एकम प्राकर्टिक संसाधन अधुनातन अब्देक एवं तारकिक छमता, उत्तप्रदेश की सिक्षा, संस्कृति, क्रिस्ती, उद्धोग, व्यापार एवं रहेंसन और सामाजिक प्रथाओं के संबंद में विशेश जानकारी, प्रारंबिक गडित भी रहेगी जो आठ्वी के स्तर की रहेगी इसमें अंक गडित, बीजगडित और रेखागडित रहेगी, परिस्तितिकी तथा पर्यावरण, वैकलपिक विशेश जो होगा, वो आपका मुख्य परिक्षा को जो पार्थिकरम रहेगा, आपके वैकलपिक विशेश का, आपकी प्रारंबिक परिक्षा में भी वही पार्थिकरम मुख्य वि जो 40 question रहेंगे 100 number के, part 2 में आपका optional subject यानि कि जो आपका subject होगा वही रहेगा, total 80 question आएंगे जो आपको 200 number के होगे, total 120 question रहेंगे 300 marks के ये आपकी प्रारंबिक परिक्षा होगी, प्रारंबिक परिक्षा में पास होने पर ही आपको मुख परिक्षा के लिए form भरना होगा, उस है, उसमें 2 प्रशनपत रहेंगे, यानि कि 2 paper होगे, पहला paper सामान हिंदी और निवन्द का होगा, जिसके लिए 2 घंटा निर्धारेत हैं, और सौंक इसके लिए निर्धारेत हैं, इस particular में हिंदी compulsory है, तो जिन्होंने English medium से किया हुआ है, या जो हिंदी लिखते नहीं है, क्योंकि मुख्य परिक्षा लिखित रूप से होगी, आप जैसे अपने exam में लिखते हैं, B.A.B.S.C. के exam में, जैसे आपने M.A.M.S.C. के exam में लिखते हैं, ऐसे ही आपको लिखित परिक्षा देनी पड़ेगी, तो जो लोग इस तरीके की परिक्षाएं दे रहे हैं, उन के लिए ये काफी थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन आप अगर पहले से इसको प्रैक्टिस करते हुए चलेंगे, तो आपको ये थोड़ा सा आसान हो जाएगा, वैकल्पिक विशय भी जो आपका होगा, उसको भी आपको लिखित परिक्षा उसकी भी देनी पड़ेगी जिसके लिए तीन घंटा समय निर्धारित हैं और जिसके तीन सौंख हैं, अब हम बात करते हैं सामान हिंदी के विशय के पाठिक्रम के बारे में, तो सामान हिंदी में आपका एक गद्दांश आएगा, अनेकार्थी शब्द, विलोम शब्द, परियावाची शब्द, तत सम्त, अदभव, विदेशी भाषा के सब्द, वर्तनी, अर्थबोध, शब्द, रूप्त, संदी, समाश, क्रियाएं और इसी तरीके के आपको हिंदी का पूरा सामान हिंदी का पाठिक्रम पूरा है, इसमें लिखना होगा, ये आपको OMCQ इसमें नहीं आएंगे, इसमें स 50 अंक निर्धारित हैं, इसकी शब्द सीमा होगी, 1000 शब्द की, यानि कि आपको नीचे दिये गए इन में से जो साहित संस्कृती, राष्टी, विकास, योजनाएं, अंतराष्टी, राष्टी, समाजिक, समस्याएं, निदान, विज्ञान, एवं परियाबरान, प्राकरते कापदाएं, क्रेशी, उद्ध्योग, तथा व्यापार, इन सभी से संबंदिद आपको कोई भी एक हिंदी निवन्द पूछा जा सकता है, जिसको आपको 1000 शब्दों में जिसको आपको लिखना होगा, ऑप्शनल सब्जक्ट की अगर हम बात करें, तो परिक्षा में एक आ पाँच कोश्चन होंगे, जो आपके नॉर्मल आपके सामाने उत्तर ही होंगे, यानि कि आप इनको लॉंग आंसर टाइप कोश्चन कह सकते हैं, 220 शब्दों में आपको प्रस्ण का उत्तर देना पड़ेगा, और एक प्रस्ण के लिए 25 निर्धारित हो रहेंगे, यानि कि 150 वर्ड तक उनको कंप्लीट करना है, और एक कोश्चन के लिए 15 नंक फिक्स रहेंगे, ऐसे ही सी सेक्षन में, यानि कि सा सेक्षन में आपके 10 कोश्चन होंगे, जो अतिलग उत्तर है, यानि कि very short answer type कोश्चन होंगे, जिनमें आपको 50 शब्दों में उस कोश्चन को पूर यहाँ पर मैंने इसको बना के रखा हुआ है, इसमें आपके papers लिखे हुए हैं, पहला paper होगा जो आपका journal हिंदी और हिंदी ऐसे करहेगा, journal हिंदी में कितने कोश्चन होंगे, और उनको कितने words में लिखना है, यह आपको जब आप exam देंगे, तो उस paper में लिखा हुआ होंगे, और हिंदी ऐसे के 50 नम्मर होंगे, हिंदी ऐसे में आपको एक ही निवंद लिखना पड़ेगा, वो निवंद आपको 1000 words में लिखना होगा, और उसके 50 अंगने अधारित होंगे, तो जो आपका पहला paper होगा, वो 100 नम्मर का होगा, और इस paper को आपको 2 घंटे में complete क करना है, जो second paper होगा, वो आपका 3 part में divide है, part A, part B और part C, part A में 5 question होंगे, जैसे मैं बता चुका हूँ, 250 words तक आपको उनकी limit रहेगी question को करने की, और एक question के लिए आपको 25 नम्मर मिलेंगे, part B में 5 question है, 150 words में आपको उनको लिखना है, एक question को, और एक question के लिए 15 अंगने निर्धारित हैं, ऐसे ही part C में 10 question है, very short answer type के, और एक question आपको 50 words तक limit में लिखना है, और उनके लिए आपको 10-10 अंग प्रतेक question के निर्धारित हैं, तो इस तरीके से आपका paper 2 है, वो आपका 300 अंग कर रहेगा, और 3 घंटे में आपको उसको complete करना है, optional subject के syllabus के लिए आप आयोक की website पर जाकर notification को download कर सकते हैं, उसमें सभी subject का नीचे syllabus दिया हुआ है, या फिर आप मुझे comment section में अपने subject को comment करके लिख सकते हैं, और मैं उसका syllabus आपको provide करा दूँगा, धन्यबाद